नमस्कार आप देख रहे हैं वाइस उप एमपी नियूस चैनल और मैं हूँ आपके साथ दिवेनी शिर्मा केंदरी परिवेक्षकों की उपस्तिती में भाष्पा विधायक दल की बैठक में मोहन यादव को नेता चुल लिया गया इसके बाद मुखे मंतरी शिवरास्तियां चोहान ने अपने पस से इस्तिफा दे दिया और मोहन यादव ने सरकार बनाने का दावा भी कर दिया मोहन यादव 13 दिसंबर को मोतिलाल नहरो स्टेडियम में शपत लेंगे इसके साथ ही चर्चा है कि उनका मंतरी मंडल कैसा होगा चुनाव लड़े दिगजों का क्या होगा वही जो है वधानसभा चुनाव में भाशपा ने तीन केंदरी मंतरी समेश साथ सांसदों को चुनाव लड़ाया था इसमें जो है एक केंदरी मंतरी फगन सी हैं कुलस्ते और सांसद गणे सी हैं चुनाव हार गए बाकी नरेंसी तोमर प्रहलात पटेल केलाश विजेवरगी राके सी हां और राव उदे प्रताब सी हां रिती पाठक चुनाव जीत कराए हैं वही नरेंदर सी हां तोमर को विधानसभा अध्यक्ष बनाया जा रहा है ऐसे में सवाल यह है कि बाकी दिगश नेताओं को कहां अड़स्ट किया हुजाएगा हालांकि भाज़पा सुतरों का कहना है कि इसमें से कुछ चेहरे केंदर में लिये जा सकते हैं मद्यप्रिदेश विधानसभा चुनाव में शिवरासिय चोहां समेच 32 मंत्रियों ने चुनाव लड़ा था इसमें 12 मंत्री हार गए अब 19 मंत्री दोबारा चुनाव जीत करा हैं महीं अब इन में से कई पुराने मंत्रियों को हटा कर नए चेहरों को मोका दिया जा सकता है इस बार लोग सभा शेत्र के अनुसार मंत्री मंडल में इस्थान देने की भी चर्चा है यादव के लिए सभी के साथ बहतर तालमिल बना कर काम करना आसान नहीं है अब थक के लिए से फितना ही आगे कि तमाम जानकारी और अपडेट्स के लिए बने रहें वाइस फैंपी के साथ